सीरियल punyashlok ahilyabai के आज के एपिसोड में दिखाया जाता है मालेराव अंगारों पर चल रहा होता है और तभी मल्हारो सरकार बोलते हैं कि मालेराव ये तुम क्या कर रहे हो, बाहर आ जाओ। तो मालेराव बोलता है कि दादा साहब आप हमें मत रोकिए, क्योंकि हमने कसम खाई है कि जब तक आई साहब ठीक नहीं होगी हम ये साधना नहीं रोकेंगे। प्रायश्चित, पश्चाताप, पछतावा कर रहे हैं हम। आज तक हमने आई साहब के साथ जो भी गलत किया है उसका प्रायश्चित कर रहे हैं हम। तो मल्हारा बोलते हैं कि बेटा पश्चाताप की भावना ही अपने आप में काफ़ी होती है, ये हट छोड़ दो और बाहर आ जाओ। और तभी गौतमा बोलते हैं कि मालेराव पश्चाताप आपने कर लिया है, इसलिए बाहर आ जाओ और हटी मत बनो। सरकार आप इसे कुछ कहिए ना। तो मल्हारो सरकार बोलते हैं कि कसम खा के बैठा ये क्या कहें। और तभी सभी गांव वाले बोलने लगते हैं कि राजकुमार जी आप बाहर आ जाइए, ऐसा मत कीजिए। तो मालेराव बोलते हैं कि नहीं हम नहीं रुकेंगे। और तभी आचार्य जी बोलते हैं कि राजकुमार जी आप हमारी सबकी भावनाओं को समझिए, आप इस प्रकार अपने प्राणों को संकट में मत डालिए, आप ऐसा मत कीजिए। और तभी मल्हारो सरकार बोलते हैं कि हमारी नहीं तो कम से कम गांव वालों की आचार्य जी की बात तो सुनो। तो मालेराव बोलते हैं कि नहीं हमने कहा ना कि जब तक आई सब अपनी आंखें नहीं खोलेगी तब तक हम ये साधना नहीं रोकेंगे। हम भी तो देखें कि शिव शंभू हमारी यह साधना स्वीकार करते हैं या नहीं। आप सब लोग मिलकर हमारी मदद कीजिए। और तभी सभी लोग ahilya के लिए प्रार्थना करने लगते हैं। और इसके बाद दिखाया जाता है मैना बाई ahilya के पास आती है और बोलते हैं कि सासू बाई हमें क्षमा कीजिए, लेकिन इस वक्त स्थितियां हाथ से निकलती जा रही हैं, इसलिए उठिए और चलकर देखिए राजकुमार जी कैसे जिद पर अड़े हुए हैं। चलकर देखिए सासूबाई साहब कैसे वो आपका जीवन बचाने के लिए अपना जीवन त्यागने को तैयार हैं। देखिए ना सासूबाई, उठिए। सासूबाई आपने हमें वचन दिया था कि आप किसी भी हाल में हमारे सुहाग को कुछ नहीं होने देंगे, तो उठिए ना सासूबाई साहब और अपना वचन निभाइए। और इसके बाद दिखाया जाता है वो अंग्रेज गांव में सभी को तोहफे बांट रहा होता है और तभी यहाँ पर गुनू जी आते हैं। तो वो अंग्रेज गुनू जी को एक तोहफा देता है और हाथ मिलाने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाता है और बोलता है कि फ्रेंड्स। और तभी उसका आदमी गुनू जी से बोलता है कि ये आपसे दोस्ती करने के लिए कह रहे हैं, इनके यहाँ ऐसी दोस्ती की जाती है। और तभी गुनू जी अंग्रेज से हाथ मिलाते हैं। और इसके बाद महल का सीन दिखाया जाता है, ahilya को होश आने लगता है और तभी वैद्य जी बोलते हैं कि हे प्रभु ये तो चमत्कार हो गया। और तभी ahilya मैना बाई से बोलने लगते हैं कि मालेराव कहाँ हैं, मुझे मालेराव के पास ले चलो। और इसके बाद दिखाया जाता है मुक्ता और मैना ahilya को लेकर बाहर आती हैं और तभी सभी लोग ahilya की जय जयकार करने लगते हैं। और तभी ahilya मालेराव को गले लगाती है और बोलती है कि ये क्या है बेटा। तो मालेराव बोलता है कि और क्या करता आई, हम आपसे लड़ाई नहीं कर पा रहे थे, इसलिए हमने शिव शंभू से लड़ाई कर ली और देखा आपने हम सब की विजय हुई, हम सब जीत गए। तो ahilya बोलते हैं कि मालेराव बेटा तुमने मुझे बचा लिया। तो मालेराव बोलता है कि नहीं आई, आपने हमें बचाया है। और इसके बाद दिखाया जाता है अंग्रेज गुनू से बोलता है कि विकास और तरक्की के लिए हम सबकी मदद करना चाहते हैं। और इसके बाद महल का सीन दिखाया जाता है, ahilya मालेराव के जख्मों पर लेप लगाने लगती है, लेकिन मालेराव बोलता है कि नहीं आई साहब इन्हें ऐसे रहने दीजिए। तो ahilya बोलते हैं कि लेकिन ऐसे क्यों रहने दूं। तो मालेराव बोलता है कि ताकि ये ताज़ा रहे, क्योंकि अगर ताज़ा रहेंगे तो तकलीफ देंगे, तकलीफ देंगे तो दर्द होगा, और दर्द होगा तो याद रहेगा कि हमने क्या क्या गलतियां की है, हमें हमारी बेवकूफ़ी का एहसास रहेगा। तो ahilya बोलते हैं कि मालेराव आज मैं तुम्हें एक बात बताती हूँ, ये जो हमारी गलतियाँ होती है ना वो हम लोगों को घाव देती है और प्रायश्चित घाव भरते हैं, उसे ठीक कर देते हैं और पश्चाताप हमें नई ऊर्जा देता है। और तभी ahilya मालेराव को लेप लगाने लगती है। तो मालेराव बोलता है कि नहीं आई साहब आप रहने दीजिए, हम खुद लगा लेंगे। तो ahilya बोलते हैं कि जिद करना अच्छी बात नहीं होती बेटा।
जब तुम छोटे थे तो तुम्हें कौन मरहम लगाता था? जब तुम खेलते थे, कूदते थे और गिरते थे तो सारी चोटों पर मैंने ही तो मरहम लगाया है तुम्हें। और ये बात शायद तुम्हें नहीं पता, इससे एक आई को सुकून मिलता है। और तभी ahilya मालेराव के जख्म पर लेप लगाती है। और इसके बाद दिखाया जाता है अंग्रेज गुनू से बोलता है कि हम यहाँ पर कुछ भी इलीगली नहीं करना चाहते, मतलब गैर कानूनी कुछ नहीं करना चाहते। तो गुनू जी बोलते हैं कि वैसे आप बहुत अच्छी हिंदी सीख रहे हैं यहाँ। तो अंग्रेज बोलता है कि भाषा तो लोगों को करीब लाती है, इसलिए हम हिंदी सीख रहे हैं, चलो अब हम कुछ काम की बात करें। तो गुनू जी बोलते हैं कि तो कीजिए। तो अंग्रेज बोलता है कि हमको यहाँ पर राजा की परमिशन मांगता है, मतलब राजा की अनुमति। तो गुनू जी बोलते हैं कि राजा की अनुमति किस लिए? तो अंग्रेज बोलता है कि राजा तक पहुँचने के लिए हमारे पास कोई जरिया नहीं है, इसलिए हम चाहते हैं कि हम ये सब जनता को बांटें ताकि उनका विकास भी हो, लेकिन ये सब नहीं हो सकता क्योंकि हम राजा तक नहीं पहुंच पा रहे हैं। क्या तुम राजमहल तक हमारे लिए कोई जरिया निकाल सकते हो? तो गुनू जी बोलते हैं कि आप समझ लीजिए कि आपको जरिया मिल गया, क्योंकि हम ही जरिया हैं, हम राज परिवार से हैं। तो अंग्रेज बोलता है कि ये बहुत ही अच्छी बात है, कि आप हमारी मदद करेंगे? तो गुनू जी बोलते हैं कि आपने कहा कि आप हमारी मदद करने यहाँ पर आए हैं, मतलब व्यापार करने आए हैं, व्यापारी हैं, तो व्यापार कीजिए, और अगर हम आपकी मदद करेंगे तो बदले में आप हमें क्या देंगे? तो अंग्रेज बोलते हैं कि तुम कुछ भी मांगो लेकिन जरिया सही होना चाहिए। तो गुनू जी बोलते हैं कि जरिया एकदम पुख्ता है और जरिया मालवा का राजकुमार मालेराव खंडेराव होलकर। और इसके बाद दिखाया था मल्हार सरकार मालेराव से बोलते हैं कि हम बरसों से यही तो कामना करते आ रहे थे और अब देखो हमारी कामना पूरी हो गई। अब तो हम बस यही चाहते हैं कि आई बेटे की जोड़ी बस इसी तरह यूं ही रहे, किसी की नज़र ना लगे, कभी भी दोनों के बीच में दरार ना आए। तो मालेराव बोलता है कि दादा साहब हम जानते हैं कि पहले हमसे बहुत गलतियां हुई हैं, लेकिन अब हम वादा करते हैं कि हम एक भी गलती नहीं करेंगे। तो इसी के साथ ही आज का एपिसोड खत्म होता है और आने वाले एपिसोड में देखने को मिलेगा ahilya अंग्रेजों का सामना करती है और बोलती है कि मेरे रहते मालवा को आज तक नहीं आ सकती। तो अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें और इस तरह के अपडेट जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।